नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको बहुत ही खुबसूरत सा स्वेटर का डिजाइन बनाने के लिए बताऊंगी इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में दे सकते हैं हाप स्वेटर, फूल स्वेटर, कार्डिगन, जैकेट किसी में भी इस डिजाइन को दे सकते हैं ये बहुत ही खुबसूरत लगेगा तो चलिए हम सुरू करते हैं सबसे पहले आप अपने सलाई पर अपने स्वेटर के अनुसार फंदा डाल लिजे फंदा आप चार के मल्टिपलेस पे डालिए चार, चार, चार और तीन फंदा एक्स्ट्रा डाल देजे फंदा डालने के बाद आप बॉर्डर बना लेजे जिस तरह का आपको बॉर्डर बनाना हो बॉर्डर बना लेजे उसके बाद आप ये डिजाइन सुरू कीजे इस design को हम सीधा के तरब से शुरू करेंगे लेकिन हम एक सलाई उल्टा के तरब से बेश सलाई बनाएंगे पहला सलाई हम उल्टा के तरब से बेश सलाई बना लेंगे उसके बाद हम दूसरा सलाई यानि की दूसरा जो हम बुनेंगे तो उससे हम आपको design बनाना शुरू करेंगे बस उसी दो सलाई को आपको repeat करना है तो हम उल्टा के तरब से आपको base row बनाने बताते हैं तो देखें उल्टा के तरब से पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे और तीन फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन तो देखें एक फंदा को छोड़के एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा इसी चार फंदा को पूरे सलाई में repeat करना है फिर देखे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे तीन फंदा उल्टा फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा धागा आगे, तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन अब देखें, यहां दो फंदा एक्स्ट्रा बच जाएगा तो इसको हम धागा पीछे करेंगे एक फंदा को सीधा फिर लाष्ट के फंदा को उल्टा से बना लेंगे तो देखें, हम पूरी सलाई बेस रो बना लिये हैं फर्स्ट सलाई, यह बेस रो हो गया अब हम दूसरा सलाई सीधा के तरब से इसको हम सुरू करेंगे यहां से अब हमारा यह डिजाइन सुरू होगा तो देखें, पहला सलाई, डिजाइन का पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे धागा आगे, एक फंदा उल्टा धागा पीछे, और एक फंदा सीधा दो फंदा हो गया अब यहां जो दो फंदा सीधा बचा उसमें से पहला फंदा को छोड़ करके दूसरा फंदा में हम इस तरह से पहले सलाई को डालेंगे और इसमें हम एक फंदा पहले बना लेंगे फिर हम जो पहला फंदा है, इसको हम इस तरह से एक फंदा बनाएंगे तो दो फंदा हो गया अब इस दोनों फंदा को गिरा देंगे इस तरह से बन जाएगा फिर देखे चार फंदा हो गया यहाँ एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा और दो फंदा में इस तरह से बनाना है धागा आगे अब फिर इसी को देखे पूरे में रिपीट करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा और दो फंदा में पहला बनाएंगे पहले दूसरा फंदा को और फिर पहला फंदा को इस तरह से बनाएंगे अब गिरा देंगे फिर इसी तरह से तीसरा फूल भी हम इसी तरह बनाएंगे धागा पीछे एक फंदा सीधा पहले दूसरा फंदा में बनाएंगे सीधा से बुनेंगे फिर पहला फंदा में सीधा से बुनेंगे इस तरह से हम पूरी सलाई में बनाते जाएंगे धागा आगे एक फंदा उल्टा और लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे देखे तो देखे हम पूरी सलाई बना लिये हैं और इसी तरह से पूरी सलाई आपका बनेगा अब दूसरा सलाई उल्टा के तरब से दूसरा सलाई देखे पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे धागा आगे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर देखें यहाँ पर जो दो फंदा है तो ये पहला फंदा को हम इस तरह पीछे से ऐसे लेंगे पीछे से इस तरह से डालेंगे और एक फंदा ऐसे उल्टा बना लेंगे और फिर जो पहला फंदा है इसको भी हम उल्टा से बना लेंगे इस तरह से और इस दोनों फंदा को गिरा देंगे फिर धागा पीछे देखे एक फूल बन गया एक फंदा सीधा फिर धागा आगे एक फंदा उल्टा और इस दो फंदा में हम उल्टा बनाएंगे पहले पहला फंदा इधा दूसरा फंदा को फिर पहला फंदा को तो देखे सलाई को हम ऐसे पीछे से इस तरह से डालेंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे और फिर इस फंदा को भी उल्टा बनाएंगे दोनों को गिरा दिये इसी तरह से हम पूरी सलाई में बनाते जाएंगे एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा और ये दो फंदा में पहले पीछे बाला को पीछे से ऐसे एक फंदा बनाएंगे और फिर आगे बाला फंदा को उल्टा से एक फंदा बनाएंगे फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे लाश्ट के फंदा को उल्टा से बना लेंगे तो देखे हम दूसरा सलाई बना लिये हैं तो देखे यहाँ पर हम दो सलाई बना लिये हैं और इसी दो सलाई को पूरे स्वेटर में आपको रिपीट करना है तो हम एक बार आपको repeat करके दिखाते हैं पहला फंदा को सीधा से बना लिए धागा आगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा और अब फिर देखे दूसरा फंदा जो है इसको हम पहले सीधा से बनाएंगे और फिर पहला फंदा को इस तरह सीधा से बुनेंगे इस तरह से हम इसको बना लेंगे फिर धागा आगे एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा फिर देखे दूसरा फंदा को पहले बनाएंगे और पहला फंदा को बाद में बनाएंगे फिर देखे धगा आगे एक फंदा उल्टा धगा पीछे एक फंदा सीधा फिर देखे दूसरा फंदा को पहले बनाएंगे और पहला फंदा को बाद में बनाएंगे धगा आगे एक फंदा उल्टा लाश्ट का फंदा को सीधा से बना लेंगे तो देखे हम यहाँ पर पूरी सलाई को रिपिट कर लिये हैं और इसको इसी तरह से जब आप रिपिट करते जाएगा तो आपको पूरा डिजाइन दिखने लगेगा तो हम थोड़ा सा आपको दिखेगा तो दोस्तों आपको मेरा यह सेटर का डिजाइन कैसा लगा कामेंट करके बताए अगर आपको मेरा यह सेटर का डिजाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और ढिर शरत करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फैंक यू…